हाई फ्रेंड्स आपका न्यू नॉलेज टॉप के चैनल में स्वागत है आप कैसे हैं बताएं और मैं ठीक हूँ देखें मैं आपको आज डबल लियर की फ्रॉक बनाना बताऊंगी बहुत ही अलग तरीके से अलग डिजाइन से बहुत कुछ सथ लेगी उपर से हम इसमें गे करें मिरे वीडियो को सेयर करें और ज्यादा से ज्यादा मिरे वीडियो को सेयर करें और वाच करें फुल वीडियो को पहले आप वाच करें उसके बाद दे आप कटिंग करें और उसके बाद आप सिलनाय स्टार्ट करें पहले वीडियो को देख लें उसके बाद देखें य से सिलाई करके इसे गेदर बना लिए हूं यह उपर नीचे दोनों तरफ सिलाई है जो उपर के साइड यह स्टेप से उपर रहे गा तो देखने में बहुत ही खुबसरत लाएगा यह यह देखें यह स्टेप से उपर से रख करके सिराएगा डबल लेयर की यह फ्रॉक है पैपलेम है हाइट में ही कम है यह चोटी है यह आठाट इंचेस का दो लियर है इसमें उसके बाद 14 इंचेस की बोड़ी है और बाजू है पुरा जो बड़ा है जो मैं अलाश्टिक लगा करके बनाए हूँ इसमें थोड़ा सा मैं नेक डिजाइन डालूँगी तो आपको यह दिखाऊंगी कि इसमें हलका सा हम नेक डिजाइन डालेंगे यह देखे हम चार इंचेस के गला डो कर लिये हैं हलका सा देखे हैं हलका सा हम गला कट कर लेंगे यह मसीन पर ही हम कट किये थे पहले से कट करके नहीं रखे थे इसे कि हलका सा मेरे गला डिजाइन बनाना था और फिर इसलिए कट नहीं किये थे कि ताकर कोई ऐसा डिजाइन होगा तो इसमें गला नहीं कट होगा देखें मैं गला कट कर लिए और उसके बाद मैं ये तीरा जोयंट कर लूँगी ये भी हमें हमको हल्का पट्टी लगाना है पट्ली एक इंचिस की मैं लगा लूँगी इसे मैं तीरा जोएंट करने के बाद देखें ये धागा से मैं पहजामे का जो कपड़ा था कलर का उसे मैं बना के रख ली थी और ये ये देखें ये मैं इतना चौड़ा कपड़ा ली और उसके ऊपर धागे से सिलाई अधरी कर दिया आप नॉर्मल धागा से वाइट से कर सकती है इस टैप से बनाना हां देखें दोनों को इस टैप से पकड़ना हां और इस टैप से बना लेना हां बहुत अच्छा बंद करके ये तयार हो जाएगा इसके बाद इसे ही मैं आई टैप से यूज़ कर लूँगी इ कि आप एक पट्टी ले इसमें बुकरम चपका हैं और उसके बाद यह वाइट धागा जो मसीन में हम लगा कर कपड़ा कर रहे हैं बस उसी से स्टेप से तिर्था तिर्था आपसिल लें तो आपका हो जाएगा उसके बाद 20 से लगाना स्टार्ट करें यह तो दोनों चपका ह को नहीं है पर मगर इसे इस टैप से हम रखें हुए हैं यह बकरम है तो वैसी वह एस्टेट रखा हुआ हाँ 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 के कारण और नहीं तो फिर सिर्फ कप्ड़ा रहेगा तो लूज रहेगा और नीचे से हम 3 इंचे धाइंचे छोड़े हैं आप जितना चाहे तो और अगर्चे ऐसा कॉर्णर नहीं बना रहे हैं तो आप पूरा लगा सकती हैं यह देखे पहले बीच में हम इसे अच्छे से सिलाई कर लेंगे उसके बाद साइट पे दोनों तरफ के सिलाई करेंगे जो नीचे में कॉर्णर जो हलका से डिजाइन बना हुआ हां मैं उसे भी कर लोगे दीरे दीरे लगाना है से खैचना नहीं है बिल्कुल नहीं तो फिर फिनिसिंग नहीं आएगी इस टैप से घुमा लें कि आई यह दूसरी टैप से हलका सा नीचे कपड़ा को ठीक करते हुए अब सिल्ले नहीं तो फिर सी कुड़न रह जाएगा फिर हलका यह कोने पर सुई को गड़ा करके हलका सा गुमा करके यह कौनर तक ले जाएं फिर यहां पर सुई हलका सा गड़ा हैं फिर उसके बाद यह कौनर के पास गुमा करके लेकर आएं फिर उसके बाद यह सुई गड़ा करके फिर उपर की तरफ पुरा सिल करके आप न इच्छा अर्चे हाफ इधर से और हाफ उधर से तो आपको बहुत अच्छा इसमें डिजाइन भी टैप कर भी बन जाएगा जिब इस टैप से आप मूरेंगी तो देखें इसमें से मैं एक देड़ हिंचेस की ऐसी पतली पट्टी कट करके निकाल लूँगी यह कॉर्णर है तो हम कॉर्णर को इसको कोर को हटा लिए हैं हटा करके यह पतली देड़ इंचेस की पट्टी हम कट करके निकाल लेंगे कपड़े में से और उसके बाद यही को गला पट्टी लगा लेंगे अब बहुत अच्छा इससे गला बन जाता है अब जरूर देड़ इंचेस की पट्टी ले आउसे डबल करते हुए आप लगाएं बहुत अच्छा गला बन करके तयार होगा यह गले की कटिंग से कटा हुआ है कपड़ा निकला हुआ है और फिर साइट का जो आरमोल करता है फॉर्फुल करके कारते हैं तो साइट में कपड़ा निकलता है उ जाइन कर लोंगे और उसके बात यही को गले में मैं लगा लोंगे और बहुत अच्छा इसे गला बन करके तयार होता है मैं अप सर बनाती हूँ देखे मैं हलका से कट कर दी वीडियो यह फूरा गला बना करके तयार करके मैं आपको दिखा रही हूँ कितना खुबशुरत यह आई बना है अब चाहे तो प्लेन ही पजामे के कपड़े को बक्रम पर चपका ले एक इंचिस का लेकर देड़ इंचिस का अब जितना लेंगे उसका डबल यह बन करके तयार हुआ क्यूंकि हम इसको डबल कर दिये हैं अ और एक और वाली जो लेयर है उसको यूपर रखकर के मैं इसे सिलना स्टार्ट करूंगी मैं एक दूसरे लियर को पर रखकर के इसे हमको सिलना हां कि यह देखें यह जो हाफ है हाफ के पास मैं रख लूँगी यह जो सिलाई है साइट्स की और यह मैं इसका हाफ है नीचे वाले पार्ट का वो मैं उसे रख लूँगी और इसे फिर उसके बाद बस उपर से रख करके अटाइच करना है अब आप शीच टैप से चाहें उस टैप से कर लें मैं इसमें हलका सा यह सिलाई ढूंड रही हूं कि ताके मैं सिलाई पर रखनू और उसके बाद उसे हलका मेजर करनू ऐसे तह मिलाए हुए हैं इसे नीचे की तरब हाफ में दाग देना था तेसे लिए इ अब देखे हाफ के पास पकड़के इस टैप से हम घसका करके पुरा यह कर लिए मिला लिए कि कितना मेरा यदर जाएगा एक अंदाजा कर लिए उसके बाद सीलेंगे तो हलका हलका सा हम घसकाते हुए उसको मिलाते हुए पुरा उपर से रख करके वह सीधे ही की तरब से य लाते हुए देखे जी स्टेप से हम मिला रहे हलका हलका सा अब देख करके आपको ज्यादा समझ में आएगा देखे मैं पुरा यह एटाइच कर लिए उसके बाद जो हाँ से स्टेज की थी उसे मैं खोल रही हूँ यह पुरा लगा ली देखे बोटी वाले पार्ट में भी मैं लगा ली कितना खुबशत लग रहा देख करके यह वाइट वाइट आपको ज्यादा नहीं पता चलता होग अब जब खुद बनाएंगी तो कैमरे अपना नहीं दिख रहा है यह देखे यह भी उपर से है नीचे वाला भी और फिर उपर वाला भी उपर से ही लगाए हैं अब चाहित इंट्रलॉक भी कर सकती है और सिलाई करके तो और मोटा मोटा रहता है तो अच्छा लगता है दे जाबर में भी हमें हल्का सा चून देना है मैं यह जब बाजु कट की थी तो साइड कोई कट नहीं कि थी क्योंकि इसमें कोई डिजाइन है ही नहीं बस इसे एस्टेट कट किया हुआ हा हल्का सा नीचे से आप बॉटन के पास से कट कर सकती है आने तर फिर कोई ज़रूरी नहीं देखे यह मैं नीचे में अलाश्टिक लगाऊंगी और खेच करके इसे जितना हमारे कलाई के पास आएगा जितना जरूरत है मैं उसे मोड़ करके उतना सिल दोंगे यह देखे इस टैप से अलाश्टिक हम चपका हैं और उसके बाद यही से हम हाफ इंचेज मोड़ते ह कि हाफ इंचेज मोड़ते हुए यह चेक करते हुए की अलाश्टिक मेरी नपकाए हम इसे सिलाई कर लेंगे बाजू में नीचे बौटम के पास यह इस टैप से हम सिलाई कर लेंगे उसके बाद खीच करके जितना हमें चाहिए होगा उतना पर हम फिटिंग दे लेंगे मेरे वीडियो को वाच करें मेरे वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेयर करें और कमेंट करें मेरे वीडियो पर प्लीज मेरा समोट करें अब बेल आइकन घंटी ज़रूर जबाकर नोटिफिकेशन ले तभी आपको सबी वीडियो मिलेगी अब मेरी थोड़ी सी वीडियो आपको अच्छी लगे तो ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक करें वाच करें मेरे वीडियो को सेयर करें और बताएं ज़रूर कि आप किसी इसके आपको वीडियो चाहिए या फिर वीडियो में कोई कमी है कुछ भी आप पताएं बोलें देखे मैं इसे सिलाई कर ली हलका सा यह छूट गया था तो मैं उपर भी छिलाई कर ली यह आलाश्टिक पकड़ जाने के चकर में जैसे हलका सा हम कौनर के दम सीलते हैं तो छूट जाता है तो उसे मैं दुवारा कर ली और उसके बाद इसे मैं खीच लूँगी जैसे खीच करके जितना मेरे इसके कलाई के पास चाहिए चार इंचेज हम इसे रखी थे यह देखे इस टैप से रखना हां तो हम अपने में नापे थे तो छोटी लड़की कहा तो मेरे साढ़े चार इंचेज आ रहा था तो उसका हम चार इंचेज कर लिए बस इसे हाफ इंचे सिलना हां पुरा उपर से लेकर नीचे तक क्योंकि उपर भी हमको इसमें चून देना हां सोल्डर पर बहुत खुशरत है बाजू बन करके तयार होता है फ्रॉक में ज्यादा तर हम इस टाइप का बाजू बनाते हैं बहुत अच्छा लगता है क् फ्रॉक में नीचे घिर रहता है और बोडी के पास से जहां पर से चोला बना करके और बोडी का पाट जो कट करके हम फ्रॉक बनाते हैं नीचे से चून देते हैं या रफिल दे करके बनाते हैं जैसे भी फ्रॉक हम बनाते हैं तो इस ट्रैप का बाजू रहता है फुला आएगा हाथ के पास और उपर भी से मैं हलका सा चुन दे दूँगी जितना मेरे लगा करके बचेगा जितना इसमें मेरा बच रहा बस नहीं मैं हलका हलका सा चुन दे दूँगी जो फुला फुला बाजु बहुत खुशत लएगा देखने में यह देखें से उपर में जितना आएगा मेरे चुन मैं बोडी मूँ बाजू जब आठाइस करेंगे तो हम दे लेंगे यह देखें मैं कई वीडियो अपलोड की हूँ इस्टैप की तो मैं इसे हलका सा कट कर दी हूँ कि ज्यादा लंबी नहीं हूँ क्योंकि नेक डिजाइन देना था आइडिया देना था अपलोड का अलका सा आइडिया मिल जाए तो हम इसली बना लेते हैं तो वही हम अलका सा आइडिया आपको दीए हैं यह देखें जी मैं वाजू लगा ली और यह यह डबिल रफल वाली फ्रॉप उपर से सिलाए करके अब जरूर ट्राय करें और जरूर बना कर देखें बहुत खुश्रत लगती है यह इतना मेरा नीचे का अपलाई यह वाइट है और फिर यह कबड़ा भी थोड़ा वाइट है तो मेरा कम पतर चल रहा ने ते फिर बहुत खुश्रत यह इसी स्टैप का बाजू है मेरा नीचे कलाई के पास इतना बॉटम है तो उसी टैप का मैं पैर में भी रखे थी अब प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें सेयर करें प्लीज